सावनेर तहसील मुख्यालय से करीब 24 किलोमीटर की दूरी पर ग्रामीण अंचल में स्थित ग्राम ढेम्बूढो वासियों को ग्राम पंचायत मूलभूत सुविधाएं देने में नाकाम और नाकारा सिद्ध हो रही है।
केंद्र और राज्य सरकार ग्रामीण अंचलों में कितना भी विकास का ढोल पीट ले, लेकिन जमीनी हकीकत कुछ और ही है। आज भी ग्रामीण अंचल में रहने वाले नागरिक मूलभूत सुविधाओं से वंचित ही नजर आते हैं। ऐसे ही मामला सावनेर तहसील के ग्राम डेम्बू ढो में उजागर हो रहा है। एक और गंदे पानी की निकासी हेतु नालियों का उचित नियोजन न होने से ग्राम की सड़कों पर गंदा पानी बह रहा है। वहीं केंद्र और राज्य सरकार की हर घर नल हर घर शुद्ध पेयजल योजना को धता बताकर गंदा मटमैला और दुर्गंधी युक्त पेयजल की आपूर्ति की जा रही है। इस मूलभूत समस्या की अनेक बार शिकायत करने पर भी ना तो सरपंच ना तो ग्राम सेवक व सदस्यों के कानों में जूं तक नहीं रेंग रही है। हालात ऐसे ही रहे डेम्बू डो वासियों का डेंगू, मलेरिया, चिकनगुनिया जैसे जानलेवा बीमारियों से जूझना पड़ सकता है। ज्ञात हो कि महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश की सीमा से सटा ग्राम डेम्बू ढो सावनेर तालुका मुख्यालय से करीब 24 किलोमीटर अंतर पर ग्रामीण और जंगलों से घिरे हुए हैं। इस गांव में करीब 2000 लोग रहते हैं। इनकी मूलभूत समस्याओं की ओर न ग्राम पंचायत ध्यान देती है, न पंचायत सदस्य, न जिला परिषद सदस्य। बस इन्हें चुनावों के समय विकास का झुंझुना थमाकर फिर पाँच वर्षों के लिए ऐसे ही समस्याग्रस्त मझधार में नरकीय जीवन जीने हेतु छोड़ दिया जाता है। वहीं पंचायत समिति सावनेर के बीडीओ, विस्तार अधिकारी आदि को इन समस्याओं से कोई सरोकार दिखाई नहीं पड़ा। टेम्बू ढो ग्राम की इस जन समस्या का निराकरण यथाशीघ्र करने की मांग सचिन दूधकवड़े, विनोद मस्कोल, अरुण मस्कोल, अन्ना सोनवाने आदि ने की। INBCN news के लिए संवाददाता किशोर ढूंढेले की रिपोर्ट।